USBRL में संगलदान से बनिहाल के बीच का ट्रैक ओपन किया जा चुका है, इस पर ट्रेनों की आवाजाही हो रही है। लेकिन सभी लोग पूछ रहे हैं कि आखिरकार श्रीनगर से कटरा के लिए ट्रेन कब चलेगी, श्रीनगर से जम्मू के लिए ट्रेन कब चलेगी। इन सारे सवालों के जवाब के लिए आइए आपको हम सीधा मिलवाते हैं नॉर्दर्न रेलवे के जीएम शोभन चौधरी जी से और उन्हीं से पूछते हैं। सर, अभी तक की अगर हम बात करें तो USBRL में अगर हम देखें तो कहाँ से कहाँ तक ट्रैक ओपन हो चुका है? हालांकि हम वहाँ गए भी थे संगलदान तक, उसके बाद आगे की प्रोग्रेस क्या है?
हाँ, जैसा कि आपने बताया कि पिछले माह माननीय प्रधानमंत्री के द्वारा बनिहाल से संगलदान करीब करीब छियालीस किलोमीटर का ट्रैक ओपन हो चुका है, उस पर गाड़ी चल रही है वैली में। तो वैली में अभी बारामूला से यदि हम एकदम पश्चिमी दौर हिस्से में देखें तो बारामूला से श्रीनगर होते हुए बनिहाल से संगलदान तक गाड़ी चल रही है। बचता है पोर्शन जो हमारा कटरा से लेके बनिहाल संगलदान तक है, इसमें से आप ये करीब तिरसठ किलोमीटर भी बचता है। तो हम लोग का प्रयास है कि तिरसठ किलोमीटर में से भी संगलदान से लेके रियासी तक ये करीब करीब पड़ेगा आपका forty two, forty two three kilometres, ये हम जून तक हम कर ले कमीशन। फिर आखिरी में एक ही ब्लॉक सेक्शन बचेगा करीब सत्रह किलोमीटर का, जो कि कटरा से रियासी है, जिसमें कि टी वन टनल आता है, जिसका कि आप अच्छे भली भांति जानते हैं कि टी वन टनल में काफ़ी जियोलॉजिकल चैलेंजेस थे, इसलिए काम रुक के हुआ, आराम से धीरे धीरे करके हुआ, जिससे कि सेफ्टी के हिसाब से कोई दिक्कत ना हो और हमारे जनहानि ना हो, माल का, हमारे स्टाफ का, कर्मचारियों का कोई नुकसान ना हो। तो टी वन में भी अब काम पूरे जोर शोर से चल रहा है और आशा करते हैं कि इसको भी, ये जो सत्रह किलोमीटर का सेक्शन है, इसको भी जल्द से जल्द जून के बाद जब संगलदान से रियासी कमीशन हो जाएगा, उसके बाद इसको भी टेकअप करके इसको भी उसके बाद शीघ्र अतिशीघ्र कंप्लीट किया जाएगा।
सर, संगलदान से रियासी के बीच में अभी कौन सा काम बचा हुआ है?
संगलदान से रियासी के बीच में यदि हम देखें तो वो जो टी थर्टीन और फोर्टीन टनल है SawalKot यार्ड में, वहाँ पे थोड़ा काम बाकी है और एक बीच में ब्रिज है, तो उस पर भी काम पूरा चल रहा है। और हमने अभी टारगेट किया है कि मई के महीने में जो हमारा उसका सेफ्टी का कमिश्नर ऑफ रेलवे सेफ्टी के द्वारा जो कंपलसरी स्टैट्यूटरी निरीक्षण होता है उसको कर ले और उसके होने के बाद ही हम उसमें गाड़ियाँ चला सकते हैं। तो अभी हमारा वो उस पर जो काम थोड़ा बहुत बचा था वो काम पूरा कर लिया जा रहा है, क्योंकि उसमें भी बीच में टी फोर्टीन और टी थर्टीन टनल में भी जियोलॉजिकल चैलेंजेस थे। पिछले साल बारिश के समय वहाँ पे काफ़ी स्लीपेजेस हुए थे, तो हमको काम रोक के करेक्टिव एक्शन लेना पड़ा, करेक्टिव स्टेप्स लेना पड़ा। एक्सपर्ट्स ने वहाँ विजिट किया, उन्होंने जो सजेस्ट किया उस हिसाब से हम लोग ने स्टेप्स लिए हैं, तो उसको स्टेबलाइज किया है। उसके कारण थोड़ा सा उसमें डिले हुआ था, बट अब वो काम ट्रैक पे है और हम लोग टारगेट कर रहे हैं कि सीआरएस महोदय से मई के महीने में उसका निरीक्षण करा लें और सो that जून में उस सेक्शन में भी गाड़ी चला लें। कहने का मतलब है गाड़ी संगलदान तक तो आ ही रही है, संगलदान से रियासी तक गाड़ी आ जाए।
संगलदान से रियासी के बीच में गाड़ी आने जून में आएगी।
रियासी तक गाड़ी जून में।
सर, एक इससे जुड़ा हुआ सवाल है, अगर चेनाब ब्रिज की बात करें तो चेनाब ब्रिज पर पूरी तरीके से काम हो चुका है?
चेनाब ब्रिज पे पूरी तरह से काम हो चुका है। काम यदि आप इस सेक्शन में देखते हैं जो कटरा रियासी के बीच में है, तो उसमें मेन काम हमारा T1 tunnel में ही, T1 tunnel में भी पूरा नहीं, T1 जैसे कि आप जानते हैं तीन दशमलव कुछ तीन किलोमीटर लंबा टनल है, उसमें भी करीब करीब एक किलोमीटर पोर्शन में ही मेन काम बाकी है, जहाँ पे लास्ट में एक्सकवेशन हुआ था। बाकी टनल के अंदर भी काफ़ी काम हो चुका है। अब जो पोर्शन बाकी है जिसका लास्ट में एक्सकवेशन होकर किया था, उसमें लाइनिंग बेंचिंग का काम चालू है और बाकी के भी फिर जो BLT का बैलास्टेड ट्रैक बिछाने का काम होगा वो सब उसके बाद किया जाएगा।
सर, अगर हम केबल आधारित पुल की बात करें अंजी ब्रिज की, तो उस पर भी ट्रैक बिछाया जा चुका है?
हाँ, उस पर भी ट्रैक बिछाया जा चुका है, उस पर ट्रैक बिछा चुका है। वो गिट्टी वाली ब्रिज है, उस पर ट्रैक भी बिछ चुका है और उस पर सब अभी उसकी बाकी पूरी स्टेबलाइजेशन और टेस्टिंग हो रही है।
तो ये मान के चलें कि अगले तीन चार महीने में सीधा सीधा श्रीनगर और जम्मू जुड़ेगा?
तीन चार महीने में कोशिश है, चार पाँच महीने में हम कह सकते हैं कि हम भारत के किसी भी कोने से जम्मू से होते हुए श्रीनगर जा पाएंगे।
सर, आपका ढेर सारा धन्यवाद।
धन्यवाद जी।
तो यहाँ पर समझिए, श्रीनगर से जम्मू के लिए सीधा सीधा ट्रेन चलेगी और इसके लिए रेलवे कमर कसे हुए है। तेजी से काम किया जा रहा है, जल्द से जल्द जो काम बाकी है उसको पूरा किया जाएगा। कैमरामैन शकील अहमद के साथ सिद्धार्थ, NewsStation, दिल्ली।